खेलमंत्री रेखा आरिया ने छात्राओं के लिए बन रहे हौकी स्टेडियम का दोरा किया और छात्रवास में मिलने वाली सुविधाओं पर छात्राओं से बाथशित की और करमचारियों को निर्मांड कार्यon में किसी भी प्रकार की लापरभाई ना बरतने के निर्देश हरी द्वार की रोशनाबाद में छात्राओं के लिए हौके स्टेडियम का निर्मार किया जा रहा है जिसका निर्क्षन करने के लिए खेल मंत्री रेखा आरे राजकी संप्रेक्षन ग्रह उम्खेल छात्रावास पहुंची जहां उन्होंने छात्रावास में मिलने वाली क्षित्र में लड़कों से कम नहीं है फिर चाहे वो कोई भी क्षित्र हो हमारी सरकार भी खेल को बढ़ावात देनी के लिए लगातार प्रयास कर रही है खेल मंत्री ने स्टेडियम की सुविधाओं के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि इसमें मल्टी परबस हॉल हॉस प्रफ्टल सहीद बैठने की उचित व्योस्ता की गई है जिसका निर्मारीकार इसी वर्स अक्टूबर तक पूरा खर लिया जाएगा अगे चलके हमारे बच्चे जोकी बहुत सारे बच्चे अभी नाशनल में जाएंगे बहँ सारे बच्चे स्टेट लेवल पर जाएंगे तो उनकी तयारे किस प्रकार से चल रही है ये सारी चीजे उनके मध्य में चर्चा-परिचर्चा का हिस्सा होंगी और मैं मानते हूँ कि इस से निशीत रूप से विभाग को भी एक दिशा मिलेगी और हमारे बच्चे भी जो है सही दिशा पकड़ते हुए जो है विभाग उनको सहीओ कर पाएगा अपने इस हौकी स्टेडियम हरिद्वार का साथ ही अपने जो मल्टी पर्पर्पस हॉल है जो हरिवार में निर्माणाधीन है रोशनाबाद में इसका भी निरक्षन आज यहां पर किया गया है दोनों को निरक्षन करने का पर्पस दोहजार चॉविस में जो नैशनल गेम होने जा रहे हैं उसकी तेयारियों के निमित आखिरकार चीजे कितनी प्रोग्रस में आई है इसको देखने यहां पर पहुंचे थी तो हॉके स्टेडियम का जो टर्फ है वो तो अभी विभाग को हेंड़ोवर हो चुका है जिसमें लगातार पानी के छड़काओं के साथ में वेल्मेंटिंड है दर्शक दिद्गा भी लगभा लगभा तेयारी की सिति में हैं लेकिन कारदाई संस्था कुपा गया है कि इसमें तेजी करें मल्टी पर्पेस हॉल जहांकि बॉक्सिंग या रेसलिंग होनी है तो इसकी भी तेयारी काफी हद तक हुई है कारदाई संस्था को जम्यदारी अक्टोबर महा तक पूर्ण करने की दी गई है तो मुझे भी जो आज यहां पर आकर देखा है दर्शर दीगा से लेकर मुटी पर्पेस हॉल से लेकर तो उमीद यही करते हैं कि मतिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करन के उद्दिश से समवेदन शिल मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंतरी लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रक्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बेहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है योजना से जुड़ी अधिक चानकारी योजना से जुड़ी अधिक चानकारी हेलप लाइन नंबर 0752700800 एवं वेबसाइड cmlarlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल नियूस आपके हख में आप देख रहे हैं तखल नियूस